Good morning students. Today we are going to start our new chapter that is light, shadows and reflections. So first of all the question is what is light? Light is a form of energy. Light एक ऊर्जा की ही फॉर्म है। Light enables us to see objects from which it comes. यानी कि जिस ऑब्जेक्ट से हम जिसे जिस वस्तु से हमें लाइट प्राप्त होती है हम उस ऑब्जेक्ट को देखने योग्य होते हैं कि लाइट हमें क्या करती है? लाइट अनेबल्स हमें योग्य बनाती है किसी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए। जिस जिस ऑब्जेक्ट से वो आ रही है, जिस जिस ऑब्जेक्ट पे गिरने के बाद वो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आईज पर आएँगी, हम उन ऑब्जेक्ट को इजीली देख पाएँगे। तो लाइट क्या करती है हमें? हमें कोई भी वस्तु देखने के लिए योग्य बनाती है light. We detect light with with our eyes. Detect मतलब कि पहचानना। हम लाइट लाइट की पहचान कौन करता है? हमारी आईज करती है। उसके बाद है सोर्स ऑफ़ लाइट कि लाइट के सोर्स स्रोत क्या क्या है, हम लाइट किस किस चीज़ से प्राप्त होती है। First an object which gives out light is called a source of light. First of all source होता क्या है? यानी कि वो ऑब्जेक्ट, वो वस्तु जिससे हमें लाइट मिलती है, जो अपने अपने बाहर से अपने से अंदर से लाइट बाहर निकालता है, उसे हम बोलते हैं सोर्स ऑफ़ लाइट। तो वेरियस सोर्स कौन कौन से हैं? Sun, stars, electric bulb, tube light, kerosene oil के लैंप जो हम पहले जलाया करते थे, candle, torch, firefly means जुगनू। तो ये सब क्या है? ये सब कुछ सोर्स ऑफ़ लाइट हैं जिनसे लाइट प्राप्त होती है। और इन सब में से मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स जिस, जो मतलब कि वो सोर्स जो जिससे हमारी अर्थ को लाइट मिलती है वो कौन सा है? सन। तो इन सब में से सन जो है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है लाइट के लिए। उसके बाद हमने इन सोर्स को दो में डिवाइड किया है। किस बेस पर? कि इन ये सोर्सेज जो हैं इनमें से कौन से नेचुरल हैं और कौन से मैन मेड हैं, यानी कौन से प्रकृति में अपने आप प्रेजेंट है, को, किसको हमने बनाया है। तो इसके बेस पर दो दो टाइप के सोर्स होते हैं, natural and man made. Those sources of light which occur in nature as such are called natural sources of light, यानी कि वो सोर्स, वो स्रोत जो कि नेचर में, प्रकृति में एज इट इज बिल्कुल वैसे के वैसे ही जैसे हमें दिखते हैं वो वैसे के वैसे ही ऑलरेडी बने हुए हैं नेचर के अंदर, उन्हें हम बोलते हैं नेचुरल सोर्स ऑफ़ लाइट, प्राकृतिक हैं स्रोत वो लाइट के। Example, the best natural source कौन सा है? सन, क्योंकि हमारी अर्थ के ऊपर लाइट कहाँ से आती है? मेजरली सन से ही हमें लाइट मिलती है। Nearly all the natural light we receive on earth comes from the sun. The stars, meteors का मीनिंग क्या होता है? टूटता हुआ तारा, एंड फायरफ्लाई, जुगनू, ये सब भी क्या है? कुछ नेचुरल सोर्स हैं लाइट के। उसके बाद सेकंड है, those sources of light which have been made by man are called man made source of light, यानी कि लाइट के वो स्रोत जिनको हमने बनाया है, जो कि मैन मेड है, जो इंसान के द्वारा बनाए गए हैं, उन्हें हम बोलते हैं Man made source of light. Example है electric bulb, tube light, kerosene oil के लैंप्स, कैंडल एंड टॉर्च, मोमबत्ती और torch are all the man made source of light. ये सब क्या है? मैन मेड सोर्स है। तो आप मेजरली क्या चीज लर्न करोगे? फर्स्ट ऑफ ऑल लाइट क्या होती है? एनर्जी की एक फॉर्म है। क्या काम है इसका? लाइट हमें किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए योग्य बनाती है। और हम, अ, हमारे बॉडी कौन सा ऑर्गन लाइट को डिटेक्ट करता है? हमारी आईज इसको देखने में हेल्प करती हैं। उसके बाद सोर्स ऑफ लाइट क्या होती है कि जिससे हमें एनर्जी, सॉरी लाइट हमें मिलती है उसे हम बोलते हैं सोर्स ऑफ लाइट। एग्जाम्पल क्या थे? Sun, starch, bulb, tubelight, kerosene oil, lamps, candle, torch, firefly, ये सब सोर्स ऑफ लाइट थे। उसके बाद क्या पढ़ा आपने कि सोर्स ऑफ लाइट को हम दो में डिवाइड किया हमने, नेचुरल एंड मैन मेड में। किस बेस पर? कि जो प्रकृति में प्रेजेंट हैं उन्हें हम बोलेंगे नेचुरल सोर्स, और जो उनको इंसान ने खुद से बनाया है लाइट के सोर्स के तौर पर उन्हें हम बोलेंगे man made source of light. तो आपको ये कंप्लीट यहाँ चैप्टर यहाँ तक लर्न करना है और अच्छे से पढ़ना है। नेक्स्ट कंसेप्ट हम कल करेंगे।